बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam alaikum students, my name is Muhammad Yahya Saddam and you are watching Engineer Muhammad Yahya YouTube channel. जो लेक्चर आज हम discuss करने जा रहे हैं that is The Day by William Trevor. आज के इस लेक्चर में हम ऑथर के इंट्रोडक्शन को discuss करेंगे, स्टोरी के थीम, इसके करेक्टर्स, इसका Critical Analysis और इसकी समरी को discuss करेंगे। साथ ही साथ हम स्टोरी के इंपॉर्टेंट सिंबल्स को भी discuss करेंगे और देखेंगे कि इसके इंपॉर्टेंट सिंबल्स कौन-कौन से हैं और उनका एक्चुअल मीनिंग क्या है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर।
तो स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले हम राइटर के इंट्रोडक्शन के बारे में जान लेते हैं। तो जो राइटर हैं हमारे william trevor, वो 1928 में पैदा हुए हैं और इनकी डेथ हुई है 2016 में। ये आयरिश नॉवलिस्ट हैं, प्ले राइट हैं और शॉर्ट स्टोरी राइटर भी हैं। और अपनी शॉर्ट स्टोरीज़ में जो ये पैटर्न फॉलो करते हैं वो एंटोन चेखव का जो पैटर्न था वो फॉलो करते हैं। बात करें अगर हम इनके करेक्टर्स की, तो इनके जो करेक्टर्स होते हैं वो मार्जिनलाइज्ड मेंबर होते हैं सोसाइटी के। जो करेक्टर ये discuss करते हैं उनमें चिल्ड्रन होते हैं, सिंगल मिडिल एज्ड मैन होते हैं, वुमेन होती हैं और अनहैप्पी मैरिड कपल्स होते हैं। और इनकी स्टोरीज़ में, इनकी राइटिंग में जो हमें करेक्टर्स मिलते हैं वो ऐसे हैं कि वो रियलिटी को एक्सेप्ट ही नहीं करते, जो भी हकीकत है उसे मानना ही नहीं चाहते, उसे तस्लीम ही नहीं करते। वो अपनी एक नई दुनिया बनाना चाहते हैं, एक नई दुनिया बना लेते हैं और वो ख़ुद को रीट्रीट करते हैं उसमें। यानी हम ये कह सकते हैं कि इनके जो करेक्टर होते हैं वो रियलिटी से, दुनिया से बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं होते। अपनी राइटिंग में जो ये सेटिंग का यूज़ करते हैं उसमें इंग्लैंड और आयरलैंड दोनों ही शामिल हैं। I think writer का इतना इंट्रोडक्शन काफ़ी है। अब हम चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। जॉनरा में the day एक शॉर्ट स्टोरी है। शॉर्ट स्टोरी एक ऐसी राइटिंग को कहते हैं जिसका राइटिंग स्टाइल प्रोज हो और जिसकी लेंथ 1600 से 20,000 वर्ड्स के राउंड अबाउट हो। बात करें अगर इसके मेजर themes की, तो इसमें हमें सेंस ऑफ फियर का थीम नज़र आता है और insecurity in the life of a childless person का थीम नज़र आता है। जो पर्पज़ है स्टोरी का वो ये है routine feelings and imagination of a childless woman. यानी राइटर हमें ये बताना चाहता है कि ऐसी ख़वातीन जिनकी औलाद नहीं होती, जो चाइल्डलेस होती हैं, उनकी इमेजिनेशन क्या होती है, उनकी रूटीन की जो फीलिंग्स हैं वो क्या हैं और किस तरह वो अपनी सारी की सारी ज़िंदगी को गुजार रही होती हैं। स्टोरी का पहला मेजर करेक्टर है मिस्टर लेथविस का और ये एक एब्सेंट करेक्टर है। ये स्टोरी में अपीयर तो नहीं होता और हमें इस करेक्टर के बारे में सिर्फ इसकी वाइफ के ज़रिए ही पता चलता है। ये वो करेक्टर है जो कि अपनी वाइफ की थॉट्स में ही हमें नज़र आता है और उसी से ही हमें इसके करेक्टर का अंदाज़ा होता है। ये काफ़ी ज़्यादा नाइस है और गुड हस्बैंड है, कि औलाद नहीं होती और एक ऑर्केस्ट्रा सिंगर है जिसको ये बहुत ज़्यादा पसंद करता है। ये हार्ड वर्किंग है, सॉफ्ट स्पोकन है और हमेशा अपनी वाइफ को मोटिवेट ही करता है।
और उसे हौसला देता है। सेकंड कैरेक्टर है मिसेस लेथविस का, और यही है जो स्टोरी का मेन कैरेक्टर भी है। सारी की सारी स्टोरी इसी के इर्द गिर्द घूमती है। ये एक काइंड हार्टेड लेडी है जो कि काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है। ये स्मोकिंग भी करती है और ये एक डे ड्रीमर है। ये काफ़ी ज़्यादा थिंकिंग करती है, लेकिन ये ज़्यादा बातचीत नहीं करती। ये मिस्टर लेथविस की वाइफ है और इसका फाइव टाइम्स मिसकैरेज भी हो चुका है। थर्ड कैरेक्टर है मेरीटा का, जो कि मिसेस लेथविस की मेड है और ये हफ्ते में सिर्फ तीन ही दिन काम के लिए आती है। ये बहुत ज़्यादा बातूनी है और ये हर वक्त अपनी डॉटर के बारे में ही बातचीत करती है। ये काफ़ी ज़्यादा मोटी है, जिसके दो बच्चे हैं और ये मिसेस लेथविस के बिल्कुल ऑपोजिट कैरेक्टर है। लास्ट कैरेक्टर है एल्स्पेथ का, जो कि एक ऑर्केस्ट्रा सिंगर है और ये लवर है मिस्टर लेथविस की। ये स्टोरी डील करती है एक चाइल्डलेस वुमेन से, उसकी फीलिंग से, उसकी इमेजिनेशन से कि ऐसी औरत जिसकी कोई औलाद नहीं होती वो क्या तसव्वुरात करती है, क्या क्या सोचती है और उसकी फीलिंग्स क्या होती हैं। इस स्टोरी में इम्प्रेशनिस्टिक टेक्निक का यूज़ करके उस औरत की सारी की सारी फीलिंग को जाहिर किया गया है, उसकी जितनी भी इमेजिनेशंस हैं उसको एक्सपोज किया गया। इम्प्रेशनिस्टिक टेक्निक एक ऐसी टेक्निक है जिसमें राइटर रीडर के माइंड में कुछ ऐसे इंप्रेशंस फिट कर देता है जिसकी वजह से जो रीडर होता है वो एक ख़ास करेक्टर के साथ जुड़ जाता है। वो उस करेक्टर की फीलिंग्स, उसकी इमेजिनेशंस और उसकी थिंकिंग को बिल्कुल रियल फील करता है। और ये होता कब है? ये उस वक्त होता है जब जो राइटर है वो एक ख़ास इंसिडेंट के बारे में बयान करे, एक ऐसा इंसिडेंट या एक ऐसा एक्शन जो करेक्टर की ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करे और रीडर के माइंड में कुछ इंप्रेशंस छोड़ जाए। तो बात करते हैं अपनी स्टोरी की। तो ये स्टोरी स्टार्ट होती है मिसेस लेथविस से। मिसेस लेथविस जो हैं वो एक मिडिल एज वुमेन है जो कि अपनी प्रिविलेज लाइफ को काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करती है। उसके पास एक वेल डेकोरेटेड हाउस है, ब्यूटीफुल गार्डन है और एक बड़ी आलीशान कार है और साथ ही साथ एक बड़ा लविंग और केयरिंग हस्बैंड भी है। तो यहाँ राइटर कहता है कि उसके पास वो हर चीज़ है जो कि एक औरत का ख्वाब होता है। यानी एक औरत यही चाहती है ना कि उसको एक बहुत ही प्यार करने वाला हस्बैंड मिले, उसके पास बड़ा घर हो, गार्डन हो, उसके पास अपनी खुद की कार हो और कोई रोक टोक ना हो। तो मिसेस लेथविस के पास ये हर चीज़ मौजूद है। मिसेस लेथविस का जो हस्बैंड है वो काफ़ी ज़्यादा केयरिंग है, लविंग है और वो अपनी वाइफ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। वो उसका काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखता है और वो बहुत फियरफुल होता है अपनी वाइफ की हेल्थ को लेके। वो अपनी वाइफ की सेहत से रिलेटेड कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहता। अब एक तरफ तो मिस्टर लेथविस जो हैं वो अपनी वाइफ की हेल्थ के बारे में काफ़ी फियरफुल होते हैं और दूसरी तरफ जो मिसेस लेथविस हैं वो भी फियरफुल हैं। अच्छा, यहाँ पे ये क्वेश्चन आता है कि वो क्यों फियरफुल हैं? वो उन लोगों को लेके काफ़ी ज़्यादा खौफ में मुब्तला होती है जो कि मिस्टर लेथविस को ये मशवरा देते थे कि तुम्हें चाहिए कि तुम एक और शादी कर लो, क्योंकि हमने ये डिस्कस कर लिया हुआ है कि जो मिसेस लेथविस हैं वो एक चाइल्डलेस वुमेन है और उनकी कोई औलाद नहीं है। तो वो बस इसी चीज़ के बारे में डरती हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि लोग मिस्टर लेथविस को इस बारे में कायल कर लें, राज़ी कर लें कि वो एक और शादी कर लें और लोगों के बहकावे में आके मिस्टर लेथविस जो हैं वो वाकई एक और शादी कर लें और जो उनकी मोहब्बत है, जो उनका प्यार है मिसेस लेथविस से, वो कम हो जाए। इस चीज़ से हमें ये पता चल जाता है कि ये एक थॉट प्रोवोकिंग स्टोरी है जो कि इंसान की नेचर और उसकी साइकोलॉजी पर रोशनी डालती है। खैर, वापस आते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। जो मिसेस लेथविस हैं उनकी शादी को तकरीबन 20 साल हो चुके हैं और वो ये पूरे का पूरा दौरानिया बड़ा बेहतरीन गुजार चुकी हैं। लेकिन क्या होता है कि कुछ साल पहले एक ऐसा इंसिडेंट होता है जो कि उनकी लाइफ को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करता है। तकरीबन 7 साल पहले एक ऐसा इंसिडेंट वाक़या होता है जो कि मिसेस लेथविस को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट करता है, उनको मेंटली और इमोशनली काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब करता है। अब होता कुछ यूँ है कि सितंबर का महीना होता है और मिसेस लेथविस अपने हस्बैंड के साथ एक हॉलीडे टूर पे जाती हैं। वो लोग फ्रांस में जाते हैं और वहाँ जाके एक होटल जिसका नाम सेंट जॉर्जेज है वहाँ रुकते हैं। अब जब वो लोग वहाँ पहुँचते हैं ना, तो वहाँ जो रिसेप्शनिस्ट होती है वो मिसेस लेथविस को एक लेटर देती है। किसका लेटर देती है? मिस्टर लेथविस का। अब जब वो लेटर मिसेस लेथविस को मिलता है तो वो पूछती है कि ये किसका लेटर है, जिस पे उन्हें पता चलता है कि ये एक लेडी है जो कि ऑर्केस्ट्रा सिंगर है, उसका लेटर है। जब मिसेस लेथविस को इस बारे में पता चलता है तो वो काफ़ी ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब हो जाती है। वो उस लेटर को खोलती है और उसे थ्रू आउट रीड करती है और उस लेटर की राइटिंग से उसे ये पता चलता है कि ये जो लड़की है ये काफ़ी ज़्यादा यंग होगी और ब्यूटीफुल भी होगी। तो लेटर पढ़ने के बाद वो उस लेटर को गुस्से में आके फाड़ देती है, उसके टुकड़े टुकड़े कर देती है और ये सीक्रेट जो होता है वो अपने हस्बैंड को कभी भी रिवील नहीं करती। उसे कभी भी इस बारे में नहीं बताती कि वो जानती है कि, कि उनका जो हस्बैंड है वो एक ऑर्केस्ट्रा सिंगर से मोहब्बत करता है और उसके साथ उसका अफेयर भी है। अब इस बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जो मिसेस लेथविस हैं वो एक चाइल्डलेस वुमेन है जिनकी कोई औलाद नहीं होती। वो तकरीबन 5 टाइम्स प्रेग्नेंट होती हैं लेकिन 5 टाइम्स ही उनका मिसकैरेज हो जाता है। इसके बावजूद भी जो उनका हस्बैंड है मिस्टर लेथविस, वो कभी भी अपनी वाइफ को ब्लेम नहीं करता, बल्कि वो हमेशा उसे तसल्ली देता है, उसे मोटिवेट ही करता है। राइटर ने मिस्टर लेथविस के बारे में लिखा है a very deeply loving and caring husband, यानी जो हस्बैंड है वो अपनी वाइफ से काफ़ी ज़्यादा मोहब्बत करता है और उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है। जो मिसेस लेथविस हैं वो एक इमेजिनेटिव लेडी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा थिंकिंग करती है और राइटर ने इसे डे ड्रीमर भी कहा है। वो इमेजिन करती हैं कि जो उसका हस्बैंड है मिस्टर लेथविस, वो उस ऑर्केस्ट्रा सिंगर से लव मेकिंग कर रहा होगा और अपना वक्त उसके साथ गुजार रहा होगा। साथ ही साथ वो ये सोचती है कि जो ऑर्केस्ट्रा सिंगर है वो मिस्टर लेथविस को एक बच्चा देने से इनकार कर देगी, क्योंकि जो प्रेगनेंसी का फेज़ होता है ये काफ़ी डिस्टर्बिंग फेज़ होगा एक ऑर्केस्ट्रा सिंगर के लिए। उसे डिफरेंट कॉन्सर्ट में जाना पड़ता होगा और वहाँ जाके उसे परफॉर्म करना पड़ता होगा, तो वो एक बच्चे के लिए कभी भी नहीं मानेगी। लेकिन फिर वो ये सोचती है कि अगर वो एक बच्चे को जन्म देती भी है तो जो मिसेस लेथविस हैं वो उस बच्चे को अडॉप्ट कर लेंगी और उस बच्चे का पूरा ख्याल रखेंगी, क्योंकि आखिरकार वो जो औलाद होगी वो उनके हस्बैंड की औलाद ही होगी। अब जब स्टोरी स्टार्ट होती है ना तो हमें ये बताया जाता है कि मिसेस लेथविस सुबह सुबह उठ जाती हैं और उन्होंने एक ख्वाब देखा था जिसमें उन्होंने एक बच्चा देखा था। वो सुबह सुबह उठ जाती हैं और देखती हैं कि जो उनका हस्बैंड है वो उनके बिल्कुल करीब ही लेटा हुआ है। तो अपने हस्बैंड को देख के वो बहुत ज़्यादा खुश होती हैं।
लेकिन फिर क्या होता है कि वो दोबारा से इमेजिन करना शुरू कर देती हैं, थिंकिंग करना शुरू कर देती हैं उस लड़की के बारे में, उस लड़की की अपीयरेंस के बारे में कि वो कैसी दिखती होगी, उसके ब्लैक हेयर होंगे, उसकी स्मार्ट और थिन बॉडी होगी और वो मेरे हस्बैंड मिस्टर लेथविस को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करती होगी अपनी तरफ। अब तकरीबन दस बजे के करीब मरीटा जो उनकी मेड है वो आती है और वह घर का कामकाज स्टार्ट कर देती है। मरीटा के बारे में हम discuss कर चुके हैं कि वो एक बहुत ही ज़्यादा बातूनी खातून है, जबकि मिसेस लेथविस को बातचीत करना बिल्कुल भी पसंद ही नहीं है, तो वो उससे अवॉइड ही करती है और दोबारा से इमेजिन करती है एल्सपेथ को। एल्सपेथ नाम है उस ऑर्केस्ट्रा सिंगर का। तो वो दोबारा से उसे इमेजिन करती है और उसी के बारे में सोचती है कि वो तकरीबन 36 इयर्स ओल्ड ब्यूटीफुल लेडी होगी और मेरा हस्बैंड उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करता होगा। फिर सोचते सोचते वो अपनी शादी की डेट को याद करती है और उसके बारे में सोचती है। यानी हम ये देखते हैं कि ये जो करेक्टर है ये थ्रू आउट द स्टोरी कुछ ना कुछ सोच ही रहा है। अब जब शाम के छः बजते हैं तो वो इमेजिन करती है कि वो अपने हस्बैंड के लिए खाना तैयार कर रही है। इसके बाद वो एक और सोच में डूब जाती है जिसमें वो ये सोचती है कि उन्हें चाहिए कि वो एक बच्चा अडॉप्ट कर ले, क्योंकि जब उनकी ज़िंदगी में एक बच्चा आ जाएगा, औलाद आ जाएगी, तो उनकी जो डल और बोरिंग ज़िंदगी है जिसमें कोई रंग नहीं है, उसमें रंग आ जाएंगे। वो एक बोरिंग लाइफ से एक चार्मिंग लाइफ बन जाएगी। फिर वो इमेजिन करती है कि जब रात होगी तो वो सब मिलजुल के बैठेंगे, खाना खाएंगे, वाइन पिएंगे, बहुत ज़्यादा हल्ला गुल्ला करेंगे और एक बहुत ही बेहतरीन लाइफ गुजारेंगे। वो ये इमेजिन करती है कि जो बच्चा वो अडॉप्ट करेंगे वो एक स्कूल गर्ल होगी जो अपने स्कूल के बारे में और अपने फ्रेंड्स के बारे में अपनी मदर को बताएगी और वो मज़ीद बताएगी अपनी मदर को कि एक पोइम है जो उसे याद नहीं हो रही और उसे समझ नहीं आ रहा कि वो उसे कैसे याद करे, तो उसकी मदर उसमें हेल्प करेगी उसकी। वो दोनों किचन में जाएंगे और उस पोइम को इस तरीके से गाएंगे कि वो याद हो जाएगी। यानी वो ये सारी की सारी चीज़ें जो है वो इमेजिन करती है। लेकिन जब वो अपनी इमेजिनेशन से बाहर आती है तो वो ये महसूस करती है कि जो उसका हस्बैंड है वो अब भी उतना ही जेंटल है जितना वो पहले था, वो अब भी उतना ही केयरिंग है, उतना ही लविंग है जितना वो पहले था, और उसके बिहेवियर में कोई भी चेंज नहीं आया। और यहीं पे इस स्टोरी का एंड हो जाता है।
Thanks for watching this video. If you like the video, hit the like button, subscribe to my channel and press the bell icon. Thank you so much.